आप सभी का स्वागत है आज के कार्यपत्रक तेईस में, जिसमें हम दशमलव की तुलना करना सीखेंगे। बच्चों, यहाँ पर दस अंकों की कक्षा परीक्षा हुई, जिसमें सानिया ने 8.5 प्रतिशत अंक 8.5 अंक प्राप्त किए और रोहित ने 8.7 अंक 8.5 या 8.5, 8.7 या 8.7 अंक प्राप्त किए। तो अब आपको बताना है दोनों में से रोहित ने और सानिया ने किसने अधिक अंक प्राप्त करे। तो अगर आपको ये बोला जाए कि पहला नंबर है आठ दशमलव पाँच और आठ दशमलव सात, तो उसको किस तरह से तुलना करेंगे। पहले आप इकाई अंक को देखिए, दोनों में इकाई अंक एक जैसा है, आठ एक जैसा है, तो ये हो गया बराबर। अब दशमलव के बाद बढ़िए, दशमलव के बाद पाँच है और दशमलव के बाद सात है, तो कौन सा अंक बड़ा है? सात बड़ा है, तो आठ दशमलव सात आपका बड़ा हुआ। हम बोलेंगे ये अंक बड़ा है। देखिए कैसे आठ दशमलव पाँच को हम लिख सकते हैं, आठ प्लस पाँच बटा दस, ठीक है, पॉइंट पाँच दशमलव पाँच को हम पाँच बटा दस लिख सकते हैं। इसी तरह आठ प्लस सात बटा दस, दोनों पूर्णांक अंक दोनों में आठ आठ है, तो दसवें स्थान को हम तुलना कर रहे हैं, दसवें स्थान में पाँच बटा दस और सात बटा दस है, तो सात नंबर बड़ा हुआ पाँच से, इस प्रकार से आठ दशमलव सात बड़ा हुआ। ठीक है, ये आपको समझ आया। अब आगे करते हैं हम। अब इन संख्याओं की हमें तुलना करके बताना है कि इनमें से बड़ी संख्या कौन सी है। जैसे ये दो संख्याएं आपके पास, एक दशमलव ज़ीरो दो और दशमलव नौ नौ। तो आप यहाँ पे पहले आप पूर्ण अंकों को देखिए, यहाँ पर एक है, यहाँ पे ज़ीरो है, तो इकाई अंक इसका बड़ा हो गया। जिसका इकाई अंक बड़ा है, ये ज़ीरो और एक के कंपैरिजन में एक बड़ा हुआ, तो यही अंक आपका बड़ा हुआ एक दशमलव ज़ीरो दो। ठीक है, अगर हम इसको विस्तारित रूप से लिखना चाहेंगे तो कैसे लिखेंगे, एक जमा ज़ीरो बटा दस जमा दो बटा सौ, और ज़ीरो दशमलव नौ नौ को ज़ीरो जमा नौ बटा दस जमा नौ बटा सौ। ठीक है, तो इस हिसाब से आपका पूर्ण भाग एक बड़ा है, तो एक दशमलव ज़ीरो दो आपका ज़ीरो दशमलव नौ नौ से बड़ा है। इसी प्रकार इन दोनों को जब मिलान करोगे तो यहाँ पे दोनों का इकाई अंक एक जैसा है, दोनों में दो है। उसके बाद दसवें स्थान को देखिए, यहाँ भी ज़ीरो, यहाँ भी ज़ीरो, ये भी बराबर हो गया। फिर इससे आगे स्थान पे चाहिए तो यह नौ, इधर भी नौ, ये भी बराबर चल रहा है। अब इसके बाद तीसरे दशमलव के बाद तीसरे स्थान पे यहाँ कुछ नहीं है तो शून्य हुआ और इधर है तीन, तो ये अंक आपका बड़ा हो गया। विस्तारित रूप से लिखते हैं दो दशमलव ज़ीरो नौ को, तो दो जमा ज़ीरो बटा दस और नौ बटा सौ। आपको पता है ना, पहला जो अंक होता है उसके नीचे बटा दस किया जाता है और दशमलव के बाद जो दूसरे नंबर पे होता है वो आपका क्या होता है, शतांश होता है। ये दशांश है इसलिए बटा दस, ये शतांश है तो नौ बटा सौ। इसी प्रकार ये दो दशमलव ज़ीरो नौ तीन को हम लिखेंगे दो प्लस ज़ीरो बटा दस, ये दशांश हुआ, नौ बटा सौ ये तुम्हारा शतांश हुआ, और तीन बटा हज़ार ये हज़ार हुआ। तो तीन बटा हज़ार क्योंकि इसमें अधिक है इसलिए ये अंक आपका बड़ा हो गया। ठीक है, ये अच्छे से समझ आ गया ना, बहुत आसान था।
अब हमें जब इनको आरोही और अवरोही क्रम में लगाना है, आरोही का मतलब हुआ छोटे से बड़ा, तो यहाँ पर सबसे छोटा अंक आपको पहले ढूंढना होता है। तो पहले इकाई अंक हम देखते हैं, इधर दो है, दो है, दो है, दो है, दो है, दो है, सबका इकाई अंक एक बराबर है। अब हम दशमलव के बाद वाला स्थान देखते हैं, ठीक है, मैं इसको थोड़ा बड़ा कर देती हूँ। दशमलव के बाद वाले स्थान को देखिए आप। अच्छा, दशमलव के बाद यहाँ ज़ीरो है, इधर तीन है, इधर तीन है, इधर ज़ीरो है, इधर नौ है, इधर एक है। तो ज़ीरो वाला कम हुआ ना, हमें सबसे छोटा अंक देखना है, यानी कि इन दोनों में से कोई हमारा छोटा है। अब हमें देखते हैं दोनों में से कौन सा छोटा है। तो दशमलव के बाद ज़ीरो, दशमलव के बाद ज़ीरो, उसके बाद तीन, दशमलव के बाद दूसरे स्थान पर, यानी ये तुम्हारा क्या हुआ, दशांश के बाद अगला क्या होता है, शतांश, तीन शतांश, और यहाँ पर क्या है, ज़ीरो ज़ीरो पाँच। अगर तुम्हें नहीं समझ आए तो इस तरह के जो दो अंक एक जैसे लगते हैं उसको ऐसे लिख के देख लिया करो, ठीक है। अब इसके अंदर कंपेयर करो, ये दोनों एक जैसे, ये दोनों एक जैसे, यहाँ पे तीन बड़ा, तो ये नंबर आपका बड़ा है टू पॉइंट ज़ीरो थ्री, तो ये नंबर आपका बड़ा है और ये छोटा है। तो हमें पहले कौन सा लिखना है आरोही क्रम में, छोटा नंबर, तो हमने पहले ये लिख दिया दो दशमलव ज़ीरो ज़ीरो पाँच और उससे बड़ा हमने लिख दिया ये बड़े का निशान लगा के दो दशमलव ज़ीरो तीन, ठीक है। ये दोनों तो बराबर हो गए, इन दोनों का काम हो गया, इसको मिटा देते। अब हम आगे देखते कि इसके बाद क्या आएगा। इसके बाद हम देख रहे हैं दो दशमलव तीन पाँच, दो दशमलव तीन, दो दशमलव नौ, दो दशमलव एक तीन। तो आप देख रहे हो दशमलव तीन, दशमलव तीन, ठीक है, उन दोनों से छोटा ये नंबर है दशमलव एक तीन, दो दशमलव एक तीन, तो तीसरे नंबर पे आपका ये नंबर आ जाएगा, ठीक है। इसको भी काट देते, ये भी हो गया, तो दो दशमलव एक तीन यहाँ तक हमने पूरा कर लिया, ये तीन अंक भर दिए। अब हमें देखना है इन दोनों अंकों में से ये दोनों जो अंक हैं, ये दोनों दो दशमलव तीन पाँच और दो दशमलव तीन, इसमें कौन सा छोटा है और कौन सा बड़ा है, तो इसको हम इकट्ठा लिख लेते हैं जो एक जैसे नंबर है। अब देखिए दोनों में इकाई अंक दो है, दोनों में दशांश का अंक तीन है, दोनों में शतांश यहाँ पाँच में शतांश में पाँच है, इधर कुछ भी नहीं है यानी कि ज़ीरो है, ठीक है। तो कौन सा नंबर बड़ा हुआ, ये बड़ा हुआ, तीन पाँच बड़ा है, इन दोनों में ये नंबर बड़ा है, तो हमें पहले छोटा लिखना है, है ना, हमें छोटा लिखना होता है, तो हम कौन सा नंबर लिखेंगे, दो दशमलव तीन ज़ीरो, ठीक है। तो वो यहाँ पर क्या लिखा, दो दशमलव तीन, तो अगला नंबर आपका आ जाएगा दो दशमलव तीन, उसके बाद दो दशमलव तीन पाँच, ये हो गए, और फिर लास्ट में रह गया दो दशमलव नौ, ठीक है, हो गए। इस प्रकार से आपको देखना है, और आप इसमें चाहे तो आप ऐसे लिख दीजिए आरोही क्रम, और फिर ये बाद में इनके बीच में ऐसे ये निशान लगा दीजिए कि बढ़ते क्रम में संख्याएं लिखी जा रही हैं। इसी प्रकार अगर हमें यही प्रश्न इस तरह से आ जाए, दूसरा प्रश्न है ये अवरोही क्रम में है, अगर हमें अवरोही क्रम लिखना है यानी सबसे बड़ा नंबर लिखना है पहले, तो अब यहाँ पे देखो सबके आगे चार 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 चार, सब पे चार है, तो ये तो बराबर हो गया। अब दशमलव के बाद पहला स्थान एक एक ज़ीरो ज़ीरो सात, तो अब तुम देख रहे हो सात, सबसे बड़ा नंबर ये बना। तो चार दशमलव सात तुम्हारे पहले नंबर पे नंबर आ गया, चार दशमलव सात। ठीक है, अब इससे छोटा नंबर ढूंढना होगा अगला, क्योंकि ये सबसे बड़ा है। अब इसके बाद दशमलव एक, आप देख रहे हो कौन कौन से हैं, एक ये दशमलव एक वाला, दशमलव एक वाला, ये नंबर है। इन दोनों में से हमें सोचना है कि कौन सा बड़ा कौन सा छोटा। तो हम इन दोनों नंबर्स को ऐसे लिख लेते हैं और अब हम देखते हैं कौन सा बड़ा है। ये देखो दोनों में चार है, दोनों में एक है, यहाँ पर सात है। ठीक है, ये हुआ शतांश वाली जगह। तो सात वाला नंबर बड़ा हुआ, तो पहले हमें बड़ा नंबर लिखना है, तो चार दशमलव एक सात इसको पहले लिखेंगे फिर इसे लिखेंगे। ठीक है, तो चार दशमलव एक ज़ीरो सात ये लिख दिया। ठीक है, अब अगला नंबर हमें करना है, तो ये भी हमारा हो चुका, ये भी हो चुका, ये भी हो चुका। अब इन दोनों में देखिए, इन दोनों में चार, अब इसको भी ऐसे लिख देते हैं क्योंकि ऐसे नंबर्स अगर हम यूँ लिख देते हैं तो एकदम से समझना आसान हो जाता है। इन दोनों नंबर्स को हमने लिखा ज़ीरो एक सात और ज़ीरो सात एक, दोनों में इकाई अंक बराबर, दोनों में दशांश अंक बराबर, दोनों में शतांश अंक में देखिए ये बड़ा है सात एक, तो पहले आपका ये नंबर आ जाएगा सात एक और उसके बाद आपके पास आएगा ज़ीरो एक सात। ठीक है, ये और इसके बाद चार दशमलव ज़ीरो एक सात ये नंबर आ गया। ठीक है, हो गया क्लियर। आगे बढ़े। अच्छा, यहाँ पर आपको बताना है कौन सा नंबर बड़ा है और उस पे दशमलव पे गोला लगाइए। ठीक है, अब हम इसको करते हैं ज़ीरो पॉइंट पाँच और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच, ज़ीरो पॉइंट पाँच और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच। अब देखिए दोनों में इकाई अंक बराबर, दशांश में ये बड़ा हो गया पाँच, तो ये नंबर आपका बड़ा हो गया। ठीक है, अगला नंबर देखिए, आगे आपके पास नंबर है एक पॉइंट दो तीन और एक पॉइंट दो। ठीक है, ये वाला नंबर सी पार्ट में करा वन पॉइंट टू थ्री और वन पॉइंट टू, दोनों में इकाई अंक बराबर, दोनों में दशांश अंक बराबर, शतांश में तीन यहाँ पे फालतू है, इधर है नहीं, ये ज़ीरो माना जाएगा इसका मतलब। ठीक है, तो one point two three number आपका बड़ा हो गया। ठीक है, अच्छा अब यहाँ पर देखेंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सात और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो दो, अब इसकी तुलना कीजिए, इकाई अंक ज़ीरो है, दशांश अंक ज़ीरो है और शतांश में यहाँ पर सात है, यहाँ दो है, तो सात बड़ा है दो से, तो इसका मतलब ये नंबर आपका बड़ा हो गया। तो इस पे गोला लगा दीजिए। इन्होंने बोला है बड़े दशमलव पे गोला लगाएं, तो ये हमने गोला लगा दिया। फिर अगला नंबर है तीन और है ज़ीरो दशमलव आठ, तो तीन का मतलब क्या होता है तीन पॉइंट ज़ीरो। अब यहाँ पे देखिए पूर्णांक वाले अंक में ये तीन है, ये ज़ीरो है, ये तीन है, ये दशमलव, ये ज़ीरो है, तो साफ बात है कि तीन बड़ा है, तो ये आपका नंबर बड़ा हो गया। ठीक है, आगे देखिए अब यहाँ पर दशमलव की तुलना करके बड़े का, छोटे का और बराबर का निशान लगाना है। अब ये नंबर है ज़ीरो पॉइंट सात और ज़ीरो पॉइंट एक सात। अब देखिए, इकाई अंक ज़ीरो, यहाँ पे दशांश अंक में सात बड़ा है तो ये तुम्हारा बड़ा हो गया, इस पे निशान लगा दो। उसके बाद है ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो और ज़ीरो पॉइंट टू, ये नंबर देखिए, ये दोनों नंबर, दोनों में इकाई अंक ज़ीरो है, दोनों में दशांश अंक दो है और शतांश में यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ ज़ीरो है, यहाँ कुछ नहीं, तो ये ज़ीरो माना जाएगा। इसका मतलब ये दोनों एक बराबर नंबर हो गए, बिल्कुल एक जैसे हो गए। ठीक है, दिखने में आपको लगेगा कि ये बड़ा है कि इस पर एक और ज़ीरो है, यहाँ भी दशमलव के बाद आप चाहे तो कितनी ही ज़ीरो लगा सकते, आप इसको ऐसे ऐसे भी लिख सकते हो, फिर भी ये बराबर ही रहेंगे। ठीक है, अगला अंक देखिए ज़ीरो पॉइंट नौ और ज़ीरो पॉइंट एक नौ। अब देखिए दोनों का इकाई अंक ज़ीरो, दोनों का दशांश अंक ये नौ बड़ा है, ठीक है, ये एक है, तो ये तुम्हारा ये बड़ा हो गया, ऐसे निशान लग गया। ठीक है, अगला अंक देखिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच और ज़ीरो पॉइंट पाँच। ठीक है, अब यहाँ पर दोनों में इकाई अंक ज़ीरो, यहाँ पे दशांश में ज़ीरो और पाँच, तो कौन बड़ा हुआ, पाँच बड़ा हुआ ना, तो ये बड़ा हो जाएगा। ठीक है, इससे आगे देखिए ज़ीरो पॉइंट सिक्स एट, इस तरह से तुलना करनी आसान हो रही है, जिस तरह से मैं लिख रही हूँ, एक के नीचे एक नंबर लिख लेते हैं, इससे आसान हो जाता है। देखो इकाई अंक दोनों में ज़ीरो है, दशांश अंक देखिए दशांश में ही दिख रहा है, आठ बड़ा हो गया, तो ये नंबर आपका बड़ा है। इस तरीके से हमने बड़े छोटे का निर्णय कर लिया। आगे हमारे पास प्रश्न है कि इनको आरोही क्रम में लिखें। आरोही क्रम यानी सबसे पहले सबसे छोटा नंबर चुनेंगे, उसके बाद उससे बड़ा, उससे बड़ा, इस तरीके से करेंगे। ठीक है, तो ये हमने चुन रखा है, पहले कोशिश करते हैं। देखो अब यहाँ पर देखिए, पहले इकाई अंक देखिए one point zero nine, one point nine, two point zero three, two point zero five, तो सबसे छोटा कौन सा हुआ, एक वाले में ही कोई छोटा हुआ है ना, यानी इन दोनों में से कोई नंबर छोटा है, वन पॉइंट ज़ीरो नाइन और वन पॉइंट नाइन, दोनों में से बड़ा कौन है, दोनों में एक अंक है इकाई में और दशांश में नौ बड़ा है, तो यानी पहले नंबर पे सबसे छोटा अंक ये हुआ, पहले नंबर पे ये आया और दूसरे नंबर पर वन पॉइंट नाइन आया। ठीक है, तो वन पॉइंट ज़ीरो नाइन और उससे बड़ा क्या हुआ, वन पॉइंट नाइन। तो हम ये बोल सकते हैं कि ऐसे बढ़ते क्रम में ऐसे निशान लग जाएगा, ये निशान लगाते चलना है सबको बीच में, हर अंक के बीच में इस तरह का निशान लगा देना। ठीक है, ये दो अंक हो गए हमारे, तो ये दो हो गए तो हम इनको काट देते हैं। अब आगे तुलना करो, ये दो दशमलव, दो दशमलव, तीन दशमलव, चार दशमलव, तो अब दो दशमलव वाले में से हमें चुनना है कि कौन छोटा है और कौन बड़ा है। तो अब हम यहाँ पर देख रहे हैं दोनों में इकाई अंक दो है, दोनों में इकाई अंक दो है, दशांश ज़ीरो है दोनों में शून्य, और शतांश अंक पाँच वाला ये बड़ा हुआ, तीन वाला छोटा हुआ। तो पहले हमें छोटा लिखना है तो टू पॉइंट ज़ीरो थ्री आ जाएगा और उससे बड़ा टू पॉइंट ज़ीरो फाइव। ठीक है, इस पे बीच में ऐसा निशान लगा दीजिए ना बच्चों, ठीक है, ऐसे ऐसे निशान लगाते चलना। ये हो गए।
अब हम देखते हैं, चार अंक हमारे सेटल हो गए, ये भी हो गया। आप देख लो, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अब इन दोनों में तो बता सकते हैं कौन सा छोटा है, ये तीन दशमलव पाँच है, चार दशमलव नौ है। तो तीन इकाई अंक तीन, यहाँ पे चार तो तीन पॉइंट पाँच छोटा है तो तीन पॉइंट पाँच फिर चार पॉइंट नौ। ठीक है, इस तरीके से हमें तुलना करनी है। अगले वाले में देखिए, ये फिर आरोही क्रम में बी पार्ट है, यहाँ पे इकाई अंक देखो सबका zero zero one one one, तो ज़ीरो ज़ीरो वाले में से कोई छोटा होगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन और ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन। अब इसमें देखो आप, दोनों में इकाई अंक में ज़ीरो ज़ीरो, दशांश में देखो नौ, ये बड़ा है तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन छोटा है, तो पहले नंबर पे ये अंक आ जाएगा, ये फर्स्ट नंबर पे आ जाएगा, ये सेकंड नंबर पे आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद ये दोनों हो गए हमारे, इनको आप क्रॉस कर दीजिए कि ये हो गए। फिर तुलना करो 1.99, 1.931, ये तीनों एक वाले हैं, तो इन तीनों को हम इकट्ठा लिख देते हैं पहले, नौ नौ, one point nine three, one point zero nine. अब इन तीनों की तुलना करते हैं, सब में एक है, दशांश अंक मिलाओ ज़ीरो, ये छोटा हुआ, तो तीसरे नंबर पे हमें पहले छोटा अंक लिखना है, ये आरोही क्रम है, तीसरे नंबर पे ये आएगा। अब यहाँ तुलना कीजिए, दोनों में नौ है, यहाँ तक बराबर चल रहा है, नौ तीन, तो ये छोटा है, है ना। यहाँ पे हम जब शतांश को देख रहे हैं तो तीन शतांश है या नौ शतांश है, तो फिर चौथे नंबर पे ये आ जाएगा, पाँचवें नंबर पे ये आ जाएगा। तो चलो इसे देखिए, पहले नंबर पे ज़ीरो दशमलव ज़ीरो नौ, दूसरे नंबर पे ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन, तीसरे नंबर पे one point zero nine, one point nine three और वन पॉइंट नाइन नाइन हो गया। तो जिस प्रकार से मैं ऐसे तुलना करके लिख रही हूँ, इसी प्रकार से आप इसको तुलना करके लिखेंगे तो बिल्कुल गड़बड़ नहीं होगी। अगला देखिए अब अवरोही क्रम। अवरोही क्रम में हमें क्या करना है, सबसे बड़ा नंबर लिखना है। तो अब यहाँ पे देखो ये तीन दशमलव तीन दशमलव दो दशमलव दो दशमलव दो दशमलव, तो इन दोनों में से ही कोई नंबर बड़ा है। अब इसको देखो तीन पॉइंट चार ज़ीरो और तीन पॉइंट ज़ीरो चार, दोनों में से कौन बड़ा है? इकाई अंक तीन है, दशांश में चार, तो ये बड़ा हो गया फर्स्ट नंबर पे। ठीक है, उसके बाद सेकंड नंबर पे ये आएगा, तो ये दोनों नंबर्स तो तुम्हारे हो गए। अब यहाँ पे तुलना करो इन तीन नंबर्स की, तो two point five four, two point eight nine, दो दशमलव नौ। अब हमें देखना है इसमें से बड़ा कौन है, क्योंकि अवरोही क्रम लिख रहे हैं ना, तो हमें बड़े नंबर को पहले लिखना है। सब में तीनों में दो है, अब यहाँ तुलना करो, बड़ा नंबर ये हुआ नौ, फिर आठ और फिर पाँच, हो गया डिसाइड। तो ये तीसरे नंबर पे लिखा जाएगा, आठ वाला नंबर पाँच, चौथा और ये पाँच, हो गया। अब इसको देखिए हम चेक करें, पहला नंबर थ्री पॉइंट फोर ज़ीरो था हमारा ये, फिर थ्री पॉइंट ज़ीरो फोर था, फिर दो दशमलव नौ तीसरे नंबर पे, दो दशमलव आठ नौ, दो दशमलव पाँच चार, हो गया। और इन सब के बीच में हम क्या निशान लगा सकते हैं अवरोही क्रम के लिए, कि पहला नंबर लिखने के बाद जैसे ये नंबर लिखा है तीन पॉइंट फोर ज़ीरो, ऐसे करके हम सबके बीच में ऐसे निशान लगा के चल सकते हैं। इस तरह का निशान लगाते चलिए।
ठीक है, ये हो गया हमारा अवरोही क्रम का। अब नेक्स्ट ये करते हैं, यहाँ पे अवरोही क्रम में बड़ा नंबर हमें चुनना है, ये छः दशमलव आठ दशमलव छः दशमलव छः दशमलव आठ दशमलव, तो आठ दशमलव वाला नंबर ही बड़ा है, आठ दशमलव छः चार है, आठ दशमलव सात नौ नौ है। अब इसकी तुलना कीजिए, दोनों में इकाई अंक आठ है, दशांश में सात वाला बड़ा है, तो पहले नंबर पे ये आ जाएगा और दूसरे नंबर पे ये आ जाएगा। ठीक है, तो एक ये हो गया हमारा और एक ये हो गया। उसके बाद है हमारा छः दशमलव वाले हैं सारे, छः दशमलव आठ, छः दशमलव पाँच ज़ीरो, छः दशमलव नौ, है ना, छः दशमलव आठ, छः दशमलव पाँच ज़ीरो, छः दशमलव नौ। अब इसमें तुलना करो कौन सा बड़ा है, पहले हमें बड़ा नंबर चुनना है तो छः दशमलव नौ बड़ा है, फिर छः दशमलव आठ है, फिर छः दशमलव पाँच है, तो निशान लगा दो, ये ये तीसरे नंबर पे आएगा, ये चौथे नंबर पे आएगा और ये पाँचवें नंबर पे आएगा। चलिए करते हैं, आठ दशमलव सात नौ नौ ये पहले नंबर का, आठ दशमलव छः चार दूसरे नंबर का, छः दशमलव नौ तीसरे नंबर का, छः दशमलव आठ चौथे नंबर का और छः दशमलव पाँच ज़ीरो। तो इस तरीके से जब आप एक के नंबर एक नीचे लिख लेंगे ना, इस तरह से आपको तुलना करने में बहुत आसानी होती है। और धीरे धीरे जब आपकी प्रैक्टिस हो जाती है, इस नंबर से आप अच्छे से फैमिलियर हो जाते हो, फिर तो आप बस इसी को देख के तुरंत लिख पाते हो। ठीक है, तो इसमें बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो को दो तीन बार देख लेना, कोई दिक्कत आ रही है तो दो तीन बार सुनोगे तो ये अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है बच्चों, इस वर्कशीट को हम यहीं ओवर करें। मैं आशा करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। हम लोग फिर मिलते हैं, तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा। नमस्कार, बाय बाय।